नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है M S S S C notes में। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं करंट अफेयर्स, जो हमने 1 मार्च से लेकर 13 मार्च तक जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनको सिलेक्ट करके आपके लिए तैयार किया है। दोस्तों, आपसे मेरा वादा है कि आपको ये वीडियो शुरू से लास्ट तक अगर आप देखते हैं, इसमें आपको बहुत मजा आएगा और इसे बहुत आसानी से आप तैयार कर सकेंगे, क्योंकि दोस्तों इसमें से जान लीजिए आपके एग्जाम में क्वेश्चन 100% फंसेंगे। इसलिए आपको क्या करना है, इन प्रश्नों को आप याद कर लीजिए, रट डालिए, क्योंकि इसमें से प्रश्न जरूर आएंगे। तो दोस्तों आपको क्या करना है, हमारे साथ बने रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। इसी तरह के वीडियो पाने के लिए आपके चैनल के नीचे आपको रेड बॉक्स दिखेगा, उसे क्लिक कर लीजिएगा। साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर लेंगे तो इसी तरह की जो भी हम अपना नेक्स्ट वीडियो डालेंगे वो आप तक नोटिफिकेशन के माध्यम से पहुंच जाएगा। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज का टॉपिक। तो दोस्तों आपकी स्क्रीन पर लिखा है पहला क्वेश्चन कि किस शहर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 16 मार्च 2018 को मैरी कॉम एकेडमी का उद्घाटन करेंगे। तो आपको इसमें से ऑप्शन बता आपके लिखे हैं नई दिल्ली, चेन्नई, इम्फाल या जयपुर। बताना है कि इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा जहां पे नरेंद्र मोदी 16 मार्च 2018 को मैरी कॉम एकेडमी का उद्घाटन करेंगे। तो दोस्तों इसमें आपका ऑप्शन कौन सा सही होगा, इसे आप टेस्ट भी कर सकते हैं, अपना आप खुद अपना मूल्यांकन कर सकते हैं कि आपको इसका आंसर पता है कि नहीं। तो इसका आंसर होगा आपका इम्फाल। ठीक है, आपका इसमें ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा। अगला देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि मनरेगा के तहत रोजगार आवंटन और धन का उपयोग करने के मामले में कौन सा राज्य देश में सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाला राज्य बन गया है। आपके ऑप्शन है गोवा, पश्चिम बंगाल, पंजाब या महाराष्ट्र। तो बताइए दोस्तों इसमें आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, यानी पश्चिम बंगाल। ठीक है, अगला है किस राज्य में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने और फ्रांस के राष्ट्रपति ने 75 मेगावाट के सौर संयंत्र का उद्घाटन किया। ठीक है, आपके सामने ऑप्शन है हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हरियाणा या पंजाब। तो इसमें आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? Option number B, Uttar Pradesh. अगला है, अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों आपकी स्क्रीन पर लिखा है कि हाल ही में यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग रैंकिंग में दूसरा स्थान पाने वाली एशियन चैंपियन का नाम बताइए। तो उनका नाम क्या है दोस्तों? नवजोत कौर, संगीता फोगाट, साक्षी मलिक या इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, यानी नवजोत कौर। अगला है, किस देश की संसद ने 11 मार्च 2018 को राष्ट्रपति के लिए दो कार्यकाल की सीमा समाप्त कर दी है? तो दोस्तों इसमें आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? चीन, इंडोनेशिया, इराक या अफगानिस्तान। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही होगा, चीन। दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि प्रथम भारत फ्रांसीसी ज्ञान शिखर सम्मेलन सफलतापूर्वक किस शहर में आयोजित हुआ? आपके ऑप्शन है मुंबई, नई दिल्ली, चेन्नई या पुणे। तो कहाँ पे दोस्तों? ये आपका नई दिल्ली में हुआ था। अगला है 11 मार्च 2018 को राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो एनसीआरबी द्वारा जारी किए गए ऐप का नाम क्या है? ठीक है, तो इसमें आपको उस ऐप का नाम बताना है। Talash, citizen services, each one help one या हेल्प फॉर सीनियर्स। तो इसमें आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो इसमें आपका option number B, city citizen services. Next है, किस देश ने आईटीबी बर्लिन में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शक पुरस्कार जीता है? किस देश ने आईटीबी बर्लिन में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शक पुरस्कार जीता है दोस्तों? तो आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? भारत, ब्राजील, चीन या नेपाल? तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर पहला यानी भारत ने जीता है। अगला है, शीतकालीन पैरालंपिक्स 2018 का पहला स्वर्ण पदक किस खिलाड़ी ने जीता है? आपके ऑप्शन है Demir Rastic, Marko Stevovic, Henrieta Farkasova या मार्को वुकीसेविक। तो दोस्तों इसमें आपका ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, हेनरिएटा फरकासोवा। अगला है, मलेशिया में आयोजित सुल्तान अजलान शाह कप का खिताब किस देश ने जीता है? आपके ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया, मलेशिया, पाकिस्तान या भारत। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों यह है कि किस भारतीय पुरुष खिलाड़ी ने अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाजी खेल परिसंघ के विश्व कप में 50 मीटर राइफल थ्री पोजीशन स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है? आपके ऑप्शन है मनु भाकर, मेहुली घोष, अखिल शेरोन या अंजुम मुदगिल। तो इसमें आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? आपका है मनु भाकर। नेक्स्ट है, नोबेल पुरस्कार विजेता वैज्ञानिक जॉन सल्स्टन का निधन हो गया है, वो किस देश से संबंध रखते थे? आपके ऑप्शन है संयुक्त राज्य अमेरिका, दूसरा ब्रिटेन, तीसरा जर्मनी या चौथा फ्रांस। तो बताइए दोस्तों इसमें आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? इसमें आपका ऑप्शन नंबर दूसरा यानी ब्रिटेन। नेक्स्ट है, समुद्र में पहली बार आयोजित बहुराष्ट्रीय नौसैनिक अभ्यास माइल्स 18 किस सागर में शुरू हुआ है? आपके ऑप्शन है हिंद महासागर, अंडमान सागर, बंगाल की खाड़ी या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? इसमें आपका ऑप्शन नंबर बी यानी अंडमान सागर हो जाएगा।
अगला है, केंद्र सरकार ने 50 करोड़ रुपए या इससे ऊपर के बैंक ऋण के लिए किस सरकारी दस्तावेज को अनिवार्य किया है? आपके ऑप्शन है आधार, पासपोर्ट, मतदाता कार्ड या जन्म प्रमाण पत्र। तो आपका इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो इसमें आपका पासपोर्ट होगा, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन का पहला शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन का पहला शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो ये आपका ऑप्शन है नैरोबी, पेरिस, कोलकाता या नई दिल्ली। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर फोर यानी नई दिल्ली होगा। अगला है, बहुपक्षीय वायुसेना अभ्यास एक्स संवेदना भारत के इस तटीय क्षेत्र में आयोजित किया जा रहा है। इस मतलब किस, आपको किस भाग में ये आयोजित किया जा रहा है? आपके ऑप्शन है पूर्वी तट, पश्चिमी तट, कोरोमंडल तट या कच्छ और कठियावाड़ क्षेत्र। तो इसमें आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर दूसरा यानी पश्चिमी तट में आयोजित किया जा रहा है। अगला है 5.3 मिलियन महिलाओं ने किस देश में पहली नारीवादी हड़ताल में भाग लिया? ठीक है, 5.3 मिलियन महिलाओं ने किस देश में पहली नारीवादी हड़ताल में भाग लिया? तो इसमें आपके ऑप्शन है पहला स्पेन, यूनान, पोलैंड या जर्मनी। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसमें आपका? स्पेन। अगला है, किस देश के प्रधानमंत्री रॉबर्ट फीको पर दबाव डालने हेतु दशकों बाद सबसे बड़े विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं? तो आपके ऑप्शन है स्लोवाकिया, जर्मनी, फ्रांस या पोलैंड। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर पहला सही होगा, स्लोवाकिया। अगला है नेक्स्ट, थाईलैंड में आयोजित ट्रांसजेंडर महिलाओं के लिए दुनिया की शीर्ष सौंदर्य प्रतियोगिताओं में से एक में गुयेन हुआंग जियोंग को इस वर्ष मिस इंटरनेशनल क्वीन का ताज पहनाया गया। वे किस देश से संबंध रखती हैं? आपके ऑप्शन है वियतनाम, थाईलैंड, फिलीपींस या सीरिया। तो इसमें आपके कौन से ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन नंबर पहला, वियतनाम से संबंध रखती हैं। अगला है दोस्तों कि एशिया और प्रशांत क्षेत्र में सौर ऊर्जा परिनियोजन को बढ़ावा देने के लिए निम्न अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थानों में से किसने अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन आईएएस आईएसए के साथ समझौता किया है? तो आपके ऑप्शन है यूरोपीय निवेश बैंक, एशियाई विकास बैंक, कैरेबियन डेवलपमेंट बैंक या इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दूसरा, एशियाई विकास बैंक।
तो दोस्तों ये थे हमारे आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो एक लाइक जरूर कीजिएगा और क्या कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों, जिससे क्या हो अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचे और इसमें क्या होगा लोगों को अधिक से अधिक मदद मिल सकेगी। और अगर तक हमारी तक अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह की वीडियो आपको बहुत ही जल्द मिलने वाली है। बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा, जिससे हम अपना वीडियो डालें तो आप तक नोटिफिकेशन के माध्यम से मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।